एक पच्चे ने बाप से पूछा पापा ये काम्याब सिंदकी क्या होती है वालित पेटे को पतंग उड़ाने ले गए बेटा बाप को गौर से पतंग उड़ाते देख रहा था पापा ये धागे की वचा से पतंग और उपर नहीं जा रही है क्या हम इसे तोड़ दें ये और उपर चली जाएगी वालित ने धागा तोड़ दिया पतंग थोड़ा सा और उपर गई और इसके बाद लहरा कर नीचे आई और दूर अंजान जगा पर जाकर खेल गई तब बाप ने बेटे को जिन्दगी का फलसफा समझाया जिन्दगी में हम जिस उन्चाई पर हैं हमें अक्सर लगता है के कुछ चीजें जिन से हम बंदे हुए हैं वो हमें और उपर जाने से रोक रही हैं जैसे खर, खांदान, नजमों जब, बालदैन वगेरा और हम इन से आजाद होना चाहते हैं असल में यही वो धागे होते हैं जो हमें इस उन्चाई पर बिठा के रखते हैं इन धागों के वगेर हम एक बार तो उपर जाएंगे लेकिन बाद में हमारा वो ही हशर होगा जो बिन धागों की पतंग का हुआ लहाजा जिन्दगी में अगर तुम बुलंदियों पर बने रहना चाहते हो तो कभी भी इन धागों से रिष्टा मत तोड़ना धागे और पतंग जैसे तालुक के काम्याब तवाजन से मिली हुई उन्चाई को ही काम्याब जिन्दगी कहते हैं बेटा